एक स्टूर्ण को अपने टीचर पर क्रश होता है जब वो उससे अपसेस्ट हो जाती है तो आप सब चीज़े बीगरने लग जाती है आज के हमारी मूवी यह एक थ्रिलर कोरियन मूवी है इसका नाव इनोसंट लव और यह 2014 की है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब से रिक्वेस्ट करना चाता हूँ अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज चानल को सबस्राइब भी कर दीजे और बेल नुट्रिशन आइकों तो पने मत भूलेगा अभी बीना किसी तेरी के मूवी एक्स्प्लेंट करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कारेटर जिसका नाम है जून इसको हम देख सकते है जून एक स्कूल में जीम टीजर है या फर्स सीन में वो स्टूडन्स को स्विमिंग करना सिखा रहा है इसी सीन से हमें ये भी पता चलता है कि उसकी स्कूल की बहुत सारी लड़कियों को उस पर क्रश है इसमेंसे एक लड़की का नाम यंग है यंग जून को बहुत पसंद करती है और उसका अटेंशन पाने के लिए स्विंग पूल पर सबसे उची जगा पर चड़ जाती है वहाँ से जम मारती है सब उसके लिए वरी करते अगर वहाँ से ओ जम मारे की तो इंजूर हो सकती है पर वो किसी का पर नहीं सुनती और जम मार देती है उसे फिर जून बचाता है उसे ये बहुत ही अच्छा लगता है इसके बाद नेकसिन में हमें जून की वाइफ दिखाए जाती है वो प्रेगनन्ट है और नए घर में अभी मूविन कर चुके है एक दिन जून सबको टॉजबॉल सिखा रहा था इसे प्लेग्राउंड बर यंग भी थी उसने यंग की तरह बॉल फेका पर वो उसे अपने आपको टस्नी होने दे रही थी ऐसा बहुत बार हुआ तो जून ने बहुत जोर से उसे वो पॉल मारा इसे वो इंजोर हो गए तो उसा फर्स्ट एड कराने के लिए उसे स्कूल में लेकर गया जून कहता है इतना फास्ट पॉल आ रहा था तभी तुम उसे कैच करना चाहती थी या तुम डरती नहीं, तो मारा फिंगर सो एगरा फ्रैक्चर हो जाएंगे यंग बोलती है, मैं किसी भी चीजस से नहीं डरती है वो जून से बुछती है, तुम किस चीजस से डरती हो और उसे कले लगा लेती है वो फिर अब वहाँ से चला जाता है निकसिन में हम देखते है कि जुन अपनी वाइफ के साथ फैमिली डिनर पर आया हुआ है यह उसकी वाइफ की फैमिली के साथ डिनर है इनकी कनवरसेशन से हमें पता चलता है जुन का नया घर भी उसके फादर-in-law नहीं उन्हें गिफ्ट किया था इस डिनर पर हम उसे uncomfortable देख सकते है एक दिन जुन ग्रोसरी शॉप में था वह उसे यंग फिर से मिली यंग को strawberry मिल चाहिए था तो इसके पैसे उसने जुन को ही देने के लिए कहे वो उसके पास आकर कहे थी है तुम पहले rugby player हुआ करते थे मुझे भी rugby बहुत पसंद है जुन कहता है अगर तुम्हें खेलना है तो तुम्हें female team में मिल डाल सकता हो इसके बाद next scene में हम directly देख सकते है कि जुन rugby खेल रहा है उसे cheer करने के लिए यंग वहाँ आई हुई है उसे female team में नहीं जाना था उसे सिर्फ जुन को खेलते होए देखना था जुन के friends जब नोटिस करते है तो उसे चिडाते है कि वो तो बहुत beautiful है अगर उसके कोई friend हो तो उसके साथ हमें भी set कर देना जुन इन पर गुसा होता है और कहता है ऐसी सोच मत रखो ऐसा कुछ भी नहीं है ये game खेलने के लिए यंग जुन के साथ ही आई हुई थी गेम खतम होने के बाद वो थोड़ी दिर में गाड़ी में ही सो गए जुन अब उसे ट्रॉक करने वाला है यंग का seat bell बानने के लिए उसका पास गया यंग जगी हुई थी उसने कहा अगर तुमें मुझे किस करना है तो तुम कर सकते हो जुन ने इसे इग्नोर कर दिया जुन की गाड़ी पर यंग एक साइन बना कर जा दिया यह थी है कि आप गाड़ी को वाश मत करना अगले दिन स्कूल में पानी के साथ सब लड़किया खेल रही थी इसमें यंग भी थी और इसे जुन देख रहा था पुरी देर बाद जब सब लड़किया चली गए तो इस टैप के पास जुन आया यंग की हेर क्लिप वहाँ उसे मिली ये क्लिप उसने अपने कपड़ों में ही रख दी थी उसे वाशिंग के लिए दे दिया उसे बात में याद आया कि उसकी वाइफ ने कपड़े वाश कर डाले होंगे वो स्पीन को ढून रहा था पर उसकी वाइफ ने ओल्रेडी से ढून लिया था उसके हेर्स में एक लिप थी वाइफ को लगा कि एपीन जुन ने उसी को गिफ्ट देने के लिए लाई हुई थी ये कलिप देखकर वो बहुत ही खुश होती है रात में हम देखते हैं जुन और उसकी वाइफ जब इंटिमेड होते हैं तभी भी जुन यंग के बारे में ही सोच रहा था एक दिन जुन को स्कूल में लेट हो गया और बाहर पारी स्टार्ट हो गई थी वो जड़ा बाहर निकला तो वहाँ यंग भी थी उससे कहती है एक बार बारिश खतम हो जाए उसके बाद में चली जाऊंगे जुन और यंग फिर बारिश खतम होने का वेट करते हैं जुन लोटिस करता है कि यंग यहाँ भी स्ट्रॉबेरी मिलखी पी रही है वो उससे पूछता है कि तुम हमेशा स्ट्रॉबेरी मिलखी क्यों पीती रहती हो यंग कहती है जब मुझे एक फ्लेवर पसनाता है तो उसे मैं हमेशा कंटिनू करती हूँ इस सीन से हम देख सकते हैं यंग को एक चीज पसना आगे तो उससे वह अपसेस्ट हो जाती है यंग को थन लग रहे थी तो जुन अपना जैकेट उसे ओफर करता है अंदर जाकर यंग ये जैकेट पहनने का ट्राइक करती है पर इसकी चेन उसे ट्रॉबल देती है जुन से भुछती है प्लीज अंदर आकर मुझे हेल्प करो जुन को पहले सही नहीं लगता पर वो अंदर फिर चला जाता है जैकेट की चेन लगाते वक्त यंग की बॉड़ी को नोटिस करता है वो उसे अब किस करने वाला था पर उसे गलत लगा तो आगे चला गया अचानक से जोर की बिजली कड़के यंग डर गे और उसने जुन को गले लगा लिया इसके बाद वो किस करने लग गया अचानक से गाड की आवाज उने आए वो सब क्लासरूम्स चेक कर रहा था ये दोनों वही चुप गया यंग कुछ आवाज ना करे इसलिए जुन ने उसका मूँ बन कर दिया यंग का दम घुट रहा था गाड चले जाने के बाद जुन ने जब यंग को देखा तो बेहुश थी जुन बहुत ही डर गया उसने यंग को उठाने की कोशिश की पर वो उठ नहीं रही थी बहुत देर हो चुकी थी और जनरेली जुन घर पहुच जाता था तो उसकी वाइफ उसे देखने के लिए स्कूल में पहुच गई गाड के साथ वो उसे ढून रही थी तो जुन भी बाहर निकलाया वो कुछ कर ने पाया और यंग को वैसे ही छोड़कर घर चला गया रात में एक्स्क्यूज लेकर वो यंग को फिर से ढूनने के लिए पहुचता है यहाँ पर यंग उसे नहीं दिखती वाव उसका फॉन पढ़ा हुआ है जो औरक लेता है अगले दिन सब स्टूडन्ट से पुछता है यंग का है पर किसी को भी पता नहीं होता पुरी स्कूल ढूनता है तो एक जगा पर यंग उसे मिली जाती है वो बहुत ही वरेट था कि यंग के साथ क्या हुआ यंग उसे पुछती है कि तुम कहा चले गए थे जून कहता है तुमें देखने के लिए मैं वावपस आया था पर तुम वहाँ से चली गई थे उससे रिक्वेस्ट करता है हमारे बीच जो भी हुआ प्रिस हमारे बीच ही उसे रहने दो किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए यंग भी इसके लिए मान जाती है जो भी सब जून और यंग के बीच में हुआ था तो ये सब यंग स्कूल के ब्लॉग में लिख डालती है स्कूल की सब लड़किया देखकर हस रही थी और टीचर को भी पता चल गया प्रिंसिपल ने यंग को मिलने के लिए बुला है उसे पूछा कि तुमने ये सब क्यों लिखा क्या तुम्हारे साथ सचूल में ऐसा कुछ हुआ था यंग जून को ट्रवल में नहीं लाना चाहती इसलिए कहती है कि ये सब इमैजनरी था बहुत सारे टीचर्स ने जून और यंग को एक साथ देखा है प्रिंसिपल को शक जाता है कि शायद ये सब सही हो सकता है वो जून को बोलाता है और वार्निंग देता है कि अब तुमें बहुत ही सीधी सीधी रहना है तुम्हारी और किसी स्टूडन की कोई भी रूमर फेलनी नहीं चाहिए अगर ऐसा हुआ तो वो ट्रवल में आ सकता है इस incident के बाद जून यंग को इग्नोर करना start करता है उसके सब messages वो इग्नोर करता है एक बार वो अपने friends के साथ बार में आया हुआ था अपने friend को कहता है कि मुझे मेरी job पसंद नहीं आती जैसे हमें जून का background पता है को एक rugby player था उसे उसमें ही career करना था उसका friend उसे समझाता है कि तुमारी wife वाइफ प्रेगनेंट है तुम अपना job नहीं छोड़ सकते है Friend की बातों से हमें ये भी पता चलता है कि जून की wife pregnant हो गई थी इसलिए उन्होंने शादी की है जून के बारे में ये बहुत important information बन जाती है वो rugby player बनना चाता था उसकी girlfriend pregnant हो गई तो उससे उससे शादी करनी पड़ी एक stable job लेना पड़ा वो अपनी life से खुश नहीं है राप में ये जून के घर पर भी call करती है वो से कहती है कि मैं तुम्हें miss करती हो जून इसके लिए भी कोई answer नहीं देता स्कूल में उसके लिए वो gift भेश दिये पर जून इसे टेस्विन में डाल देता है एक दिन जून स्कूल से घर आया वाइफ उसके लिए अच्छा सा डिनर बना रही थी वाइफ ने कहा कि तुम्हारे लिए एक surprise है उनके बच्चे के लिए वाइफ ने पूरी रूम पेंट कर लिया है वाइफ जून से कहती है यंग के पैरंस आज घर पर नहीं है तो हमारे साथ ही वो आज रात रहेगी जून इसके लिए कुछ कहे भी नहीं पाता डिनर टेवल के नीचे से ही यंग जून के साथ फ्लर्ट करती है आतमे जून और उसकी वाइफ बात करते है जून क में टीचर पर क्रेश होना यह बहुत ही नॉर्मल है आधी रात में यंग जुन के कमरे में आ गए उसे बाहर ले कर गए उसके साथ वो इंटिमेट होना चाहती थी जुन इसके लिए मना करता है पर वो मानती नहीं जुन कुछ भी ट्राय करे और यंग उसका पीछा नहीं किया इससे यंग बहुत ही गुस्सा होती है यह जो लड़की थी इसे शावर में कोई चाकू मार कर चला जाता है स्कूल फिर इस लड़की को हस्पिटल में एडमिट करते है जुन और उसकी फ्रेंड जिसका नाम ही यून यह दोनों फिर बात करते है जुन को लगता है कि य भाइर उसे चोड़ने के लिए यह सब देखकर जुन की फ्रेंड पर वाइव गुस्सा होगे एक्चुल में जुन और उसकी फ्रेंड पहले रिलेशन्शिप में थे रात में जुन को चोड़ने घर पर आए यह उसे अच्छा नहीं लगता गहती है कि लोग बाते बनाते है तुमारे रेपुटेशन का तुम खयाल रखा करो जुन को तुमें इतना नहीं पीने देना चाहिए था इसकी बात फ्रेंड यहां से चली जाती है जैसा हमें पता है कि जुन की वाइफ अफ यंग को पढ़ा रही है यंग जुन के वाइफ से कहती है तुमारे रिंग बहु नहीं उंगली तुम तोड़ सकती हो इस सब कनवर्सेशन से वाइफ अनकमफरिबल होती है एक लास वो यही कतम कर डालती है यंग उससे कहती है मैं थोड़ी देर यही वेट करती हो जुन जब घर पर आएगा तुसे मिलकर वो जाना चाहती है यह सब देखकर अब वाइफ क उससे कुछ भी पता नहीं चलेगा जुन फिर भी मान नहीं रहा यंग उससे फिर ब्लैकमेल करती है यह ति है अगर तुम मुझसे नहीं मिलना चाहते है तुसे पता चले या ना चले इससे क्या फरक पड़ेगा यानि कि इंडायक लिए उससे कहती है यह उसकी वाइफ को बता देगी जुन स्ट्रॉंगली चाहता है कि यह सब बन हो जाए वो स्कूल छोड़कर फ्रीलाइंसिंग कोच भी बन सकता है इन सब चीजों के बारे में अपनी वाइफ को गहता है उसकी वाइफ उससे समझाती है यह थी है अगर तुम फ्रीलाइंसिंग जॉब करोगे त इसके स्मेल से यंग इरिटेट होके और उसने उल्टी कर दी वाइफ से कहती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ इसे वाइफ को बहुत शौक लगता है उसे पहले ही जुन और यंग पर शक था रात में वो जुन का पीछा कर दिया जुन यंग के बिल्डिंग में ही पहुच गया उसे फिर कंफर्म हो जाता है कि यंग जुन की वज़े से ही प्रेगनेंट है जुन यंग को समझाने के लिए गया था उसे गहता है प्लीज मुझे माफ कर दो मेरी वाइफ को मैं नहीं छोड़ सकता यंग जुन से गहती है अगर तुमारी वाइफ नहीं होती तो कितना अच रहा है यंग ने वाइफ को पसनली कहा था वाइफ भी चिट गए उसने कहा कि जुन सिर्फ तुमें यूज कर रहा है तुम दोनों की बीच एक रियल रिलेशन्शिप नहीं है वो तुमें यूज करेगा और उसके बाद छोड़ भी देगा यंग कुछ बोल पाए इसके पह चाहती हो उसे जुन के फ्रेंड से हेल्प चाहिए यह दोनों फिर यंग को डॉक्टर के पास लेकर आती है उसका वो इलीगल एबोर्शन करवाने वाली है डॉक्टर यंग को चेक करते हैं और कहते हैं यंग प्रेगिनर नहीं है वो तो कभी किसी के साथ इंटीमेड भी न प्रेजनरी बेबी का अबोर्शन हो चुका है वो बहुत डिस्टब हो जाती है वो फिर वाइफ को मारने लगती है एक दूसरे को मार ही रही थी तब ही जुन वहाँ पहुच गया इनकी फाइट उसने रोकी इस फाइट की वज़ेसे यंग की वाइफ का वाटर प्रोक यंग के पास एक कटर था इस कटर से ही जुन की फ्रेंड को उसने मार डाला नेक्स दे हॉस्पिटल में आकर वो जुन का वेबी अपने साथ लेकर चली गए जुन और उसकी वाइफ को जब ये पता चला तो बहुत डिस्टब हो गए सब जगा ढूडने लग गए वाइफ क ग्याग को एपनी बीलिदिंग की वाटर डाइंग के पास थी वाइफ आकर उसे पुछती है कि मेरा बेवी कहा है यंग उससे यह थी है जितना पैर में जून को कर सकती हो उतना तुम कभी भी नहीं कर सकती है वो उसे point out करती है कि उनका baby इस water tank में है बेबी को ढूंडने के लिए wife इस water tank में jump करती है वो जब देखती है तो water tank में एक doll थियो यउंग बहार से wife को अंधर ही बन कर देती हो वाइफ को ड्राउन करने किया, उसने पानी भी स्टार्ट कर दिया, थोड़ी दर में जून यंग की बिल्डिंग में भोजा, यंग के घर में उसका बेबी उसे मिल गया, वो फिर अपनी वाइफ को ढूडने के लिए यंग के पास आया, यंग उसे समझाती है कि मैं उससे एज पर खड़ी है, यह जून ने देखा, जून से जहता है, प्लीज नीचे उतर जाओ, इस बारे में हम बात कर सकते हैं, यंग सुनती नहीं और जम मारती है, जून जल्दी से उसका हाथ पकड़ लेता है, कहता है कि जल्दी से उपर आजाओ, यंग उपर आने का ट्राय नह जाता है, यंग नीचे गिर कर मर जाती है, जून अपनी वाइफ को कह रहा था, यंग को बचाने के लिए उसके वो हेल्प करें, पर वाइफ नहीं मानी, अब हम देखते हैं, जून उसकी वाइफ और उसका बेबी, यह सब एक साथ तो रहते हैं, पर जून बहुत ही दुख किया, वो अपनी वाइफ पर चीट नहीं करना चाहता था, यंग को उसने ये सब समझाने की कोशिश की, पर तब तक देर हो चुकी थी, यंग उससे अपसेश्ट थी, उसका अपसेशन बढ़ता चला गया, और उसका अंत बहुत बुरा हुआ, फाइनली उनकी गलती की सजा एक दूसरे को भूगत नहीं पड़ी, आज का वीडियो हम यही खतम करते हैं, अगर आपको ये वीडियो चला लगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजे, बहुत सारी मुविज लेकर आत रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करतीजे, और बेल नोटिशन के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया